नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अश्विनी सिरोही। एक नजर हेडलाइंस पर। अजमेर लोकसभा क्षेत्र के एक पोलिंग बूथ पर होगा दोबारा मतदान। कल सुबह 7 बजे से शाम 5 बजे तक डाले जाएंगे वोट। गुजरात और महाराष्ट्र के स्थापना दिवस पर राज्यपाल ने किया दोनों राज्यों के स्थानीय लोगों से संवाद। कहा, गौरवमयी संस्कृति और परंपराओं से जुड़े हैं दोनों प्रदेश। मुख्य सचिव ने सीनियर ऑफिसर्स की मीटिंग में दिए कर्मयोगी की भावना से कार्य करने के निर्देश। कहा, जनहित और राज्यहित के लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए करें निरंतर प्रयास। अजमेर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के एक पोलिंग बूथ पर कल दोबारा मतदान करवाया जाएगा। भारत निर्वाचन आयोग ने नांदसी गांव में एक पोलिंग बूथ पर पुनर्मतदान के लिए निर्देश जारी किए हैं। इस लोकसभा क्षेत्र में दूसरे चरण के दौरान 26 अप्रैल को मतदान हुआ था। मुख्य निर्वाचन अधिकारी श्री प्रवीण गुप्ता ने बताया कि मसूदा विधानसभा क्षेत्र के मतदान केंद्र संख्या 195 राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय नांदसी के कमरा संख्या 1 में स्थित बूथ पर दोबारा मतदान करवाया जाएगा। पुनर्मतदान के लिए गुरुवार 2 मई का दिन निर्धारित किया गया है। सुबह 7 बजे से शाम 5 बजे तक मतदान की प्रक्रिया चलेगी। उन्होंने कहा कि निर्वाचन विभाग ने आयोग के निर्देशों के अनुसार पुनर्मतदान की सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। राजभवन में आज गुजरात और महाराष्ट्र का स्थापना दिवस मनाया गया। राज्यपाल श्री कलराज मिश्र ने इस दौरान दोनों राज्यों के लोगों से संवाद कर उन्हें बधाई और शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र और गुजरात के भाषाई आधार पर अलग राज्य बनने के बाद से ही दोनों राज्यों ने राष्ट्रीय प्रगति में निरंतर महत्वपूर्ण योगदान दिया है। उन्होंने गुजरात और महाराष्ट्र को स्वाधीनता आंदोलन की उर्वर भूमि बताते हुए सरदार पटेल, महात्मा गांधी, लोकमान्य तिलक आदि को भी याद किया। राज्यपाल ने दोनों राज्यों की विशेषताओं का जिक्र करते हुए कहा कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत राज्यों के स्थापना दिवस विविधता में एकता की हमारी अनूठी संस्कृति के संवाहक हैं। उन्होंने अतीत की परंपराओं को सहेजते हुए दोनों ही प्रदेशों की समृद्धि और खुशहाली की कामना की। मुख्य सचिव श्री सुधांश पंत ने मंगलवार को शासन सचिवालय में सीनियर ऑफिसर्स मीटिंग की अध्यक्षता की। उन्होंने कहा कि सभी अधिकारी कर्मयोगी की भावना से मिलकर कार्य करें। उन्होंने सभी विभागों के प्रशासनिक सचिवों और विभागाध्यक्षों को अपने अधीनस्थ कार्यालयों और उनके कार्यों की लगातार समीक्षा, निरीक्षण और मॉनिटरिंग करने के निर्देश दिए। साथ ही सभी विभागीय कार्यों को निश्चित समय अवधि में पूरा करने के लिए भी निर्देशित किया। मुख्य सचिव ने राजस्व विभाग के अधिकारियों को भू रूपांतरण और पंजीकरण जैसे कार्यों में शत प्रतिशत पारदर्शिता के लिए नए सॉफ्टवेयर और ऑटोमेटेड सिस्टम के प्रयोग के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि राजस्व विभाग आमजन से जुड़ा एक महत्वपूर्ण विभाग है, इसलिए वरिष्ठ अधिकारी भी इसकी नियमित मॉनिटरिंग करें।
उधर मुख्य सचिव श्री सुधांश पंत ने आज शासन सचिवालय में भारतीय प्रशासनिक सेवा 2023 बैच के प्रशिक्षु अधिकारियों से संवाद किया। इस दौरान मुख्य सचिव ने प्रशिक्षु अधिकारियों से परिचय कर उनसे अनुभव पूछे और इन अधिकारियों के साथ डिस्ट्रिक्ट ट्रेनिंग के अपने अनुभव भी साझा किए। मुख्य सचिव ने कहा कि प्रशासनिक अधिकारियों को हमेशा सकारात्मक दृष्टिकोण, साफ नियत और ईमानदारी से काम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि भारतीय प्रशासनिक सेवा विभिन्न क्षेत्रों में कार्य करने का अवसर देती है, इसका लाभ उठाकर हमेशा सीखने की ललक रखनी चाहिए। साथ ही आमजन के जीवन को बेहतर और सरल बनाने के लिए बिना अहम के नई संभावनाओं को तलाशते रहना चाहिए। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की 306वीं संचालन मंडल बैठक मंगलवार को रोडवेज मुख्यालय पर निगम अध्यक्ष श्रीमती श्रेया गुहा की अध्यक्षता में हुई। बैठक में वित्तीय वर्ष 2022-23 के त्रैमासिक और अर्धवार्षिक अअंकेक्षित लेखों का निगम संचालक मंडल ने अनुमोदन किया। साथ ही संवेदकों के साथ संविदा के करारों में आपसी मतभेद निपटारे के लिए मध्यस्थता के प्रावधानों को हटाने का प्रस्ताव भी पारित किया गया। बैठक में सभी डिपो, इंटर डिपो और मुख्यालय के उड़न दस्तों द्वारा किए गए निरीक्षण परिणामों की पिछले साल से तुलनात्मक समीक्षा भी हुई। उधर राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम द्वारा चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से कार्मिकों का स्वास्थ्य परीक्षण करवाया जा रहा है। इसके लिए आज से मेडिकल हेल्थ ड्राइव की शुरुआत हुई। आज जयपुर और बीकानेर जोन में शिविरों का आयोजन किया गया। एसीएस परिवहन और रोडवेज सीएमडी श्रीमती श्रेया गुहा ने जयपुर जोन के शिविरों का निरीक्षण किया। उन्होंने बताया कि 1 से 7 मई तक निगम के विभिन्न जोन में निःशुल्क चिकित्सा जांच शिविर आयोजित किए जाएंगे। Sujas Bulletin में फिलहाल इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।